नमस्कार, मैं आशीष अग्रवाल आप सभी का स्वागत करता हूं आज के कार्यक्रम व्यापार की बात फ्रेंचाइजी बताओ के साथ में। दोस्तों, आप सभी लोगों को पता ही होगा कि हम सभी लोग चाहते हैं कि हमारे बच्चे किसी न किसी सरकारी एजुकेशन में, सरकारी नौकरी में जाएं, लेकिन इसके लिए तैयारियां कहां से होंगी, किस तरीके से हम अपने बच्चे को फ्यूचर रेडी करें कि उन्हें गवर्नमेंट जॉब मिले। और गवर्नमेंट क्षेत्र में एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है NDA सेक्टर में। तो आज हमारे साथ Vandana Sharma जी हैं जो Tara Institute से हैं, प्रोजेक्ट मैनेजर हैं वहाँ पर। वो आज हमें बताएंगे किस तरीके से आपके बच्चे या फिर आप अगर गोल रखते हैं NDA में जाने का तो किन किन बातों की आपको जानकारी होनी चाहिए, क्या क्या आपके मन में सवाल उठते होंगे NDA से रिलेटेड, उन सभी सवालों के जवाब आज हम लेंगे Tara Institute से और जानेंगे क्या फ्यूचर है और क्या ग्रोथ है इस सेक्टर में। तो हम स्वागत करते हैं आज के कार्यक्रम में Vandana Sharma जी का। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Ashish ji.
तो मैम, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा कि डिफेंस लाइन में कितने कोर्सेज हैं और किस तरीके से इसमें आगे बढ़ा जा सकता है।
डिफेंस की अगर डिफेंस कैटेगरी की बात करें तो बच्चों के लिए कोर्सेज़ के ऑप्शंस बहुत हैं और वो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग डिवाइडेड हैं। जैसे ट्वेल्थ लेवल पे अगर बच्चे अप्लाई करते हैं डिफेंस कोर्सेज़ के लिए तो नेवी के सेपरेट एग्ज़ाम्स भी हैं, air force X group, Y group, navy double A, S S R और स्पेसिफिकली NDA का भी एग्ज़ाम है जो कि सभी आर्म फोर्सेस, तीनों आर्म फोर्सेस के लिए बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही सीडीएस एक एग्ज़ाम है जो कि कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज कहलाता है, जो कि ग्रेजुएट बच्चों के लिए स्पेसिफिकली होता है। ग्रेजुएशन किया हुआ बच्चा अप्लाई कर सकता है सीडीएस के लिए, वो भी तीनों आर्म फोर्सेस के लिए ही स्पेसिफिक एग्ज़ाम होता है।
मैम, बेसिकली यदि कोई NDA में जाना चाहता है तो उसमें फ्यूचर ग्रोथ क्या होगी और क्या Eligibility criteria है?
हम्म फर्स्ट ऑफ ऑल हम Eligibility criteria की बात कर लेते हैं NDA के लिए। As NDA is the popular exam in among the students और फ्यूचर ग्रोथ भी उसमें है, हम डिस्कस करेंगे फर्दर। NDA का जो Eligibility criteria है उसके दो पैरामीटर्स हैं। पहला, जैसे हमने पहले अभी डिस्कस किया कि educational qualification matters a lot. So educational qualification में बच्चे का ट्वेल्थ अपीयरिंग या फिर 12th पास, वो बच्चा अप्लाई कर सकता है नेशनल डिफेंस एग्जाम के लिए। अब यहाँ आता है कि क्या कोई कैटेगराइजेशन है अकॉर्डिंग टू the stream? सो नहीं, किसी भी स्ट्रीम का बच्चा अप्लाई कर सकता है नेशनल डिफेंस एकेडमी के एग्जाम के लिए। दूसरा Eligibility criteria होता है एज लिमिट, जो कि बहुत स्पेसिफिक है। अगर आप सभी बच्चे अप्लाई करना चाहेंगे NDA के एग्जाम के लिए, सो उसमें sixteen and half is the starting age. साढ़े सोलह साल का बच्चा, अभी गर्ल्स भी अप्लाई कर सकते हैं, तो साढ़े सोलह साल का बॉय और girl apply for NDA, and then जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो है साढ़े अट्ठारह टू उन्नीस में वो ज्वाइनिंग ले लेते हैं।
ज्वाइनिंग ले लेते
सो ये Eligibility criteria है। और साथ ही ग्रोथ की बात हम कर रहे थे, सो ग्रोथ के लिए हम बहुत बड़ा एग्जाम्पल ले सकते हैं मिस्टर बिपिन रावत जी का, जो कि chief of defence service sorry chief of defence staff हैं, और uh, इससे ज़्यादा करियर ग्रोथ किसी अदर करियर कैटेगरी में है नहीं।
हाँ जी, बिल्कुल।
एक NDA क्रैक करके, लाइक ट्वेल्थ लेवल का एक एग्ज़ाम क्रैक करके आप सीधे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनते हैं। सो करियर ग्रोथ जो है, जो ग्राफ है, वो बहुत अपवर्ड है।
बहुत बढ़िया, मतलब जो हमारे देश के सबसे सर्वोच्च पद पर हैं वो भी NDA के थ्रू जाया जा सकता है।
बिल्कुल, हाँ जी, और उन्होंने भी NDA ही क्रैक करके ये अचीव किया है।
और सबसे अच्छी बात मुझे अभी जो आपसे जानने को मिली वो ये जानने को मिली, यहाँ पर गर्ल्स भी अप्लाई कर सकती हैं।
आ, बिल्कुल आशीष जी, और ये अपॉर्चुनिटी इसी बार मिली है बच्चों को। फोर्टीन नवंबर को जो NDA का एग्ज़ाम हुआ है, इसी फोर्टीन नवंबर के एग्ज़ाम में गर्ल्स स्टूडेंट ने फर्स्ट टाइम अप्लाई किया है। सो, ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है गर्ल्स स्टूडेंट के लिए। डिफेंस के लिए रास्ते तो और भी थे, लेकिन NDA में एंट्री अभी तक गर्ल्स को नहीं मिली थी। सो, इस साल नवंबर से गर्ल्स बच्चों ने भी अप्लाई करना शुरू किया है।
बहुत बढ़िया। तो इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है, किस तरीके से सिलेक्शन होता है NDA में अगर कोई एडमिशन लेना चाहता है तो?
सिलेक्शन भी टू स्टेज प्रोसेस है। सो, सबसे पहले तो स्टेजेस क्या हैं उसको हम जान लेते हैं इस एक्सप्लेनेशन के साथ। One is the written exam. So student को, सभी स्टूडेंट्स को फोकस करना है रिटन एग्जाम। रिटन एग्जाम आप जब क्वालिफाई कर जाते हैं तो नेक्स्ट स्टेज आता है एसएसबी का, जो कि आपको एसएसबी में इंटरव्यू प्रोसेस है, वो हम फर्दर डिस्कस करेंगे। NDA के Exam pattern की बात कर लेते हैं। Exam pattern डिवाइड होगा दो पेपर में, paper one and paper two. Paper one specifically for mathematics 120 questions होंगे जो कि 300 मार्क्स के होंगे, वो आप अटेम्प्ट करेंगे। एंड then second paper जो होगा उस पेपर में इंग्लिश को सेपरेट किया गया है, लाइक दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। One part is English 200 marks and the second part is arts and science subject जो कि 400 मार्क्स का होगा।
ओके, सो मैम अगर कोई NDA में सक्सेस पाना चाहता है तो उन्हें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
NDA में सक्सेस के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी बातें हैं वो है आपको अकेडमिकली स्ट्रांग होना है और साथ ही मेंटली और फिजिकली भी स्ट्रांग होना है। एज वी डिस्कस्ड अर्लियर कि इसमें स्टेजेस होते हैं, one is written exam and the second is SSB. So written exam qualify करने के लिए सबसे पहला पार्ट, जैसे कि हमने अभी Exam pattern में डिस्कस किया कि मैथमेटिक्स का होगा, और मैथ्स का जो लेवल है आशीष जी वो स्पेसिफिकली एनसीईआरटी का लेवल जो इलेवेंथ ट्वेल्थ का होता है उससे अप आता है, लेवल उसका हाई होता है।
ओके,
सो, बच्चों को वहाँ पे मेहनत करने की बहुत ज़रूरत है। अकेडमिकली वहाँ आप स्ट्रांग हैं तो मैथमेटिक्स क्वालिफाई कर पाएंगे, और साथ ही आपको फिजिक्स और जो अदर सब्जेक्ट्स हैं, अदर सब्जेक्ट्स जैसे आर्ट्स के सब्जेक्ट्स पर्टिकुलरली, उसमें भी अच्छी स्ट्रांग पकड़ होनी चाहिए।
बिल्कुल।
उसके बाद आप जब फर्स्ट स्टेज क्वालिफाई करेंगे तभी आप एसएसबी में अपना जो मेडिकल सॉरी आप एसएसबी क्वालिफाई कर पाएंगे।
तो मैम जैसे कि आपने बताया कि इसमें लेवल थोड़ा सा हाई होता है, तो क्या बच्चों को क्या कोचिंग लेने की ज़रूरत है इसके लिए, और है तो अगर क्यों?
हम्म आ, बिल्कुल है, मैं तो यही बोलूँगी क्योंकि आ, जो लेवल है, जैसा हमने बताया अभी कि एनसीईआरटी का लेवल जो बच्चे पढ़ते हुए आते हैं, इलेवेंथ कर लिया बच्चों ने, ट्वेल्थ कर लिया, क्वेश्चंस जो आएंगे स्पेसिफिकली फॉर मैथमेटिक्स, वो लेवल जो क्वेश्चंस का होता है वो बहुत टफ होता है।
ओके।
सो, उस टफ लेवल लेवल पे मैचअप करने के लिए जो बच्चों ने एकेडमिकली पढ़ा है वो काम नहीं आता। सो, NDA के लिए स्पेसिफिकली बच्चे अगर तैयारी करके जाएं तो बेटर है। और दूसरा एक और पॉइंट है जो बहुत स्ट्रॉन्ग पॉइंट है कि यहाँ पे एज लिमिट है, ठीक है, साढ़े सोलह से साढ़े अठारह तक ही आपके पास अटेम्प्ट्स होते हैं। सो नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स बच्चा ना वेस्ट करे, बेटर है कि प्रिपरेशन से जाए और वन टाइम में ही क्वालिफाई करे। And the second point is जो मैं यहाँ आपको बताना चाहूँगी कि uh, आप डिफेंस के लिए जा रहे हैं, वहाँ पे आपका मेंटली फिट होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप किसी चीज़ के लिए वन टाइम का टारगेट लेंगे तभी आप NDA भी क्वालिफाई कर पाएंगे। So better to focus on one attempt.
तो बेसिकली आप लोग ऐसा क्या प्रोवाइड कराते हैं जिससे कि बच्चे NDA क्रैक कर सके और क्या स्पेसिफिक Tara Institute चीज़ें प्रोवाइड करा रहा है?
Tara Institute provide करता है बच्चों को टाइम मैनेजमेंट की स्किल्स। NDA Exam क्रैक करने के लिए एज we discussed कि जो पेपर है मैथमेटिक्स का पेपर है वह 120 नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं और उसे सॉल्व करने के लिए बच्चे के पास 150 मिनट्स होते हैं, जो कि एक इम्पॉसिबल टारगेट होता है बच्चों के लिए।
ओके, टाइम का
उस टारगेट को अचीव करने के लिए बच्चे को जो स्टेप्स लेने चाहिए, जो टाइम मैनेजमेंट स्किल्स होनी चाहिए, वो हमारे एक्सपर्ट, जो हमारी एक्सपर्ट टीम है, हर बच्चे के साथ उस तरीके से काम करती है।
बहुत बढ़िया। तो बेसिकली ये NDA का एग्जाम साल में कितनी बार होता है और अगला कब होने वाला है, ये भी आप बताएं हमारे दर्शकों को।
जी ज़रूर। NDA का बच्चों एग्ज़ाम जो होता है वो साल में दो बार होता है। एक अप्रैल में जो पेपर वन कहलाता है और जो दूसरा पेपर है वो सितंबर में होता है। हर साल दो बार बच्चों के पास ऑप्शंस आते हैं NDA Exam के लिए।
हम्म।
अब जो अपकमिंग एग्ज़ाम है जिसकी आप तैयारी कर सकते हैं वो है टेंथ ऑफ अप्रैल को, टेंथ अप्रैल 2022 के लिए। सो बच्चे आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं।
मैम बेसिकली एक बड़ा स्पेशल क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आता है, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि पिछले एक डेढ़ साल से पेंडेमिक की सिचुएशन रही है।
एग्जैक्टली।
क्या ऐसा भी हुआ कि कोविड के कारण एग्ज़ाम नहीं हुए, और हु, नहीं हुए तो वैकेंसीज क्या हुई और कैसे ये पूरा सिस्टम कैसे काम किया कोविड के दौरान?
कोविड के दौरान as such yes exam cancel नहीं हुआ, डिले हुआ।
ओके,
हम सभी जानते हैं कि यूपीएससी के थ्रू कंडक्ट कराया जाता है नेशनल डिफेंस एकेडमी का एग्ज़ाम। सो, हर साल में डेट्स चेंज हो सकती हैं, डिले हो सकता है, लेकिन किसी भी सिचुएशन की वजह से आज तक NDA का एग्ज़ाम कैंसिल नहीं हुआ।
कैंसिल नहीं हुआ, एग्ज़ाम ज़रूर हुआ है, डिले जरूर डिले हुआ है लेकिन एग्ज़ाम ज़रूर हुआ है।
नहीं, एग्ज़ाम हुआ है। जी
तो बेसिकली आपने बताया कि ये एग्ज़ाम साल में दो बार होते हैं, तो ओवरऑल कितने बच्चे इसको अटेम्प्ट करते हैं?
हाँ जी। एक एग्जैक्ट डाटा तो हम नहीं डिस्कस कर पाएंगे, बट अप्रॉक्सीमेटली हर एग्ज़ाम में, हर पेपर में थ्री टू फोर लाख बच्चे बैठते हैं।
ओके, तो बेसिकली आपने बताया 3 से 4 लाख बच्चे हर एग्ज़ाम में बैठते हैं, तो दो बार एग्ज़ाम होता है, तकरीबन 7 से 8 लाख बच्चे हर साल अप्लाई करते हैं NDA के लिए।
हाँ जी। हम्म जी।
तो इसमें क्या परसेंटेज रहता है कि कितने परसेंटेज बच्चे कोचिंग लेते होंगे और क्या इसमें सक्सेस रेशियो रहता है?
फिर यहाँ पे वही है कि एग्जैक्ट डाटा हम नहीं दे पाएंगे। कोचिंग इंपॉर्टेंट बहुत है स्टूडेंट्स के लिए, जो भी बच्चे NDA प्रिपरेशन करना चाहते हैं या कर रहे हैं। सो अप्रॉक्स अगर देखा जाए तो सेवेंटी टू एटी परसेंट तो बच्चे जाते ही हैं कोचिंग की तरफ।
तो बेसिकली कोचिंग वैसे भी आजकल ज़रूरी हो गया, हर कोई चाहता है कि मैं परफेक्ट बनूं और परफेक्शन के लिए उन्हें जितना मार्गदर्शन मिले उतना कम है, और ये मार्गदर्शन Tara Institute भी दे रहा है और ऐसे बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स होंगे जहां से आप ये मार्गदर्शन ले रहे हैं।
एग्जैक्टली।
तो बेसिकली इसमें बच्चों को क्या कॉस्ट कितनी आ जाती है, फीस क्या होती है इस कोचिंग की?
आशीष जी, कॉस्ट एग्जैक्ट हम नहीं यहाँ डिस्कस कर सकते क्योंकि कोर्स का ड्यूरेशन होता है।
हम्म हम्म
हर बच्चा स्टार्टिंग जो बच्चे की होती है वो इलेवेंथ क्लास से प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं, बाद में भी ड्यूरेशन वन ईयर का भी हो सकता है, थ्री मंथ्स का भी हो सकता है मिनिमम। सो अप्रॉक्स अगर बात करें कॉस्ट की तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से स्टार्टिंग है NDA प्रिपरेशन के लिए और it goes upwards.
हम्म Okay, तो बेसिकली अगर कोई बच्चा कोचिंग में एडमिशन लेना चाहता है तो उसे क्या करना चाहिए?
कोचिंग, हमारी कोचिंग में एडमिशन के लिए, Tara Institute में एडमिशन के लिए हमारे सिक्सटी थ्री ब्रांचेज हैं ऑल ओवर इंडिया। सो आप सेंटर पे जाके एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन हमारी वेबसाइट है, वेबसाइट पे एडमिशन फॉर्म अवेलेबल होता है, आप वहां से डायरेक्ट एडमिशन फॉर्म फिल करके एडमिशन प्रोसेस कंटिन्यू कर सकते हैं। साथ ही कॉन्टैक्ट नंबर आपके पास यहाँ पे भी दिए गए हैं, डायरेक्ट हमें कॉल कर करके भी आप एडमिशन प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं।
तो जैसे कि आपने बताया कि आपके बहुत सारे सेंटर्स हैं, 63 प्लस सेंटर्स हैं आपके पैन इंडिया अलग अलग जगह पर, तो ये सारे सेंटर्स आपके अपने हैं या फिर फ्रेंचाइजीज हैं या आपने ब्रांचेज ओपन की हुई, किस तरीके से आप ये रन कर रहे हैं?
जी। हम्म। आ, ये सभी सेंटर्स हमारे फ्रेंचाइजी ब्रांचेस हैं।
ओके, तो बेसिकली इसका मतलब ये है कि Tara Institute के साथ जुड़कर कोई बिजनेस भी कर सकता है, कोई आपके साथ एज एन फ्रेंचाइजी भी जुड़ सकता है।
जी। बिल्कुल।
तो क्या आप लोग अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, एक एंटरप्रेन्योरशिप अपॉर्चुनिटी भी मिल रही है यहाँ पर, तो क्या अपॉर्चुनिटी है आपकी?
जी। अपॉर्चुनिटी सभी के लिए है, चाहे वो एक छोटे से कस्बे से हो या फिर एक स्टेट लेवल पे काम करना चाहे। अपॉर्चुनिटी सभी लोगों के लिए है। लेवल वाइज डिज़ाइन किया गया है इन फ्रेंचाइजी मॉड्यूल्स को। पहला है सिल्वर फ्रेंचाइजी मॉड्यूल, जो कि आप एक छोटे से कस्बे से एक ब्लॉक लेवल पे स्टार्ट कर सकते हैं। फिर अगर आप थोड़ा और ऊपर काम करना चाहें तो गोल्ड फ्रेंचाइजी मॉड्यूल है, जिसके अंदर आपके अंडर सिल्वर पार्टनर्स क्रिएट होंगे और आपको उन्हें मॉनिटर करना होगा। Then the third is state level. State level पे काम करने के लिए जो जिन्हें कि प्लैटिनम फ्रेंचाइजी मॉड्यूल कहा जाता है, सो उस लेवल पे भी आप हम हमारे साथ जुड़ के गोल्ड पार्टनर्स को क्रिएट कर सकते हैं, सिल्वर पार्टनर्स क्रिएट करने में गोल्ड पार्टनर्स की मदद कर सकते हैं और अर्निंग्स आपकी मल्टीप्लाई हो जाती हैं।
तो बेसिकली जो फ्रेंचाइजी मॉडल हैं ये आपके सारे ऑनलाइन हैं या ऑफलाइन हैं? क्योंकि कोविड के समय में ऑफलाइन तो कोचिंग सेंटर चले नहीं, गवर्नमेंट ने बहुत समय तक बंद करके रखे हुए थे, तो अभी लेकिन फिर से ओपन हो गए हैं मेरे ख्याल से।
जी। जी। हम्म हम्म।
तो आप लोग जो ये सेंटर्स चला रहे हैं ऑनलाइन है या ऑफलाइन है?
The platform basically online, ये ऑनलाइन लाइव इंटरैक्टिव सेशंस का प्लेटफॉर्म है। इंटरैक्टिव सेशंस को मैं थोड़ा सा इन्हांस करना चाहूँगी क्योंकि लाइव क्लासेस सभी प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं, चाहे बच्चा फेसबुक से पढ़े तो वहाँ से भी ले सकता है, यूट्यूब से भी ले सकता है, लेकिन जो क्वालिटी एजुकेशन है वो कहीं ना कहीं लैक कर रहा था।
बिल्कुल ज़रूर,
Tara Institute का मेन कॉन्सेप्ट यही रहा है कि हम बच्चे को वो क्वालिटी प्रोवाइड करें जो कि बच्चा अभी तक जो कोविड के टाइम में बच्चा छूट गई वो क्वालिटी बच्चों से। क्लासरूम स्टडी, क्लासरूम स्टडी को हमने ट्रांसफॉर्म किया है लाइव क्लासेस के दौरान। सो इंटरैक्टिव सेशंस में टू वे कम्युनिकेशन होता है। स्टूडेंट के पास चाहे वो मोबाइल पे लेना चाहे क्लास या फिर लैपटॉप पे या कोई और भी कोई भी मीडियम हो सकता है जो जिसमें सिर्फ ऑडियो और वीडियो मोड हो, तो बच्चा यहाँ से हमारी क्लासेस ले सकता है, फैकल्टी से इंटरेक्ट करेगा, उस स्पेसिफिक लाइव सेशन में बच्चे के क्वेश्चंस सॉल्व किए जाएंगे।
मीडियम हो सकता है।
सो ये बेसिकली प्लेटफॉर्म है। सेकंड आपका ये क्वेश्चंस था कि हम जो ऑफलाइन क्लासेस हैं, सो ऑफलाइन येस हमारे पास टेक्नोलॉजी पूरी तरह से रेडी हो चुकी है क्योंकि ऑफलाइन भी अब धीरे धीरे जैसे सारी सिचुएशन नॉर्मल हो रही है, सो ऑफलाइन सेंटर्स भी हमारे अब कन्वर्ट हो रहे हैं।
हाँ बिल्कुल
टेक्नोलॉजी कंप्लीट है, प्रोबेबली हम नेक्स्ट ईयर से ऑफलाइन में भी कन्वर्ट कर देंगे।
मैम। बेसिकली जहाँ तक मुझे पता है, अगर हम ऑनलाइन की बात करें तो एक बहुत बड़ा चैलेंज रहता है कि बच्चों के पास स्टडी मटेरियल नहीं होता है, सब कुछ लोग ऑनलाइन भेज देते हैं और we are not so much equipped, हम लोग इस तरीके से पले बड़े नहीं हैं कि हम ऑनलाइन को बहुत अच्छे तरीके से अडेप्ट कर पाएँ।
जी बिल्कुल। बिल्कुल।
तो क्या आप लोग स्टडी मटेरियल में कोई हेल्प करते हैं? स्पेसिफिकली जब कोई NDA की तैयारी कर रहा है, उसे उसके पास साल बहुत कम है, टाइम बहुत कम है, उसे अपनी पूरी जी जान झोंक देनी है उसी टाइम में, तो आप लोग स्टडी मटेरियल में किस तरीके से हेल्प कर रहे हो लोग?
हम्म हम्म जी जी। First of all Tara Institute ने इस कॉन्सेप्ट को भी बहुत अच्छे से बारीकी से मॉनिटर किया है। उसके बाद ही हमने एक बनाया है स्टडी स्ट्रक्चर कि जो भी बच्चा यहाँ Tara Institute में एडमिशन लेता है, चाहे वो कोई भी कोर्स हो, स्पेसिफिकली NDA ही नहीं, किसी भी कोर्स के लिए, सो जो स्टडी मटेरियल है उसके हार्ड कॉपीज़ बच्चे के डोर स्टेप तक पहुँचाए जाएंगे।
ओके,
ईदर बच्चा ऑनलाइन पढ़े या फिर ऑफलाइन। सो ऑनलाइन बच्चों के पास भी ये फैसिलिटी है कि हार्ड कॉपी से बच्चा पढ़ सकता है। दूसरे ऑप्शन प्लेटफॉर्म हमने ऑनलाइन भी दिए गए हैं जो कि स्टडी मटेरियल के साथ साथ प्रैक्टिस मटेरियल सबसे ज़्यादा ज़रूरी है बच्चों को, क्योंकि वहाँ पे आपको टाइम मैनेजमेंट देखने के लिए एक रेगुलर प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। सो Tara Institute का स्पेसिफिक ऐप है, एप्लीकेशन है, गूगल प्ले स्टोर से बच्चा डाउनलोड कर सकता है। उस एप्लीकेशन में टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज़ से लेकर मॉक टेस्ट सीरीज़ तक सभी तरीके के टेस्ट सीरीज़, साथ ही ई मैगजीन्स जो कि ऑल ओवर इंडिया बहुत रेयर इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि ई मैगजीन्स प्रोवाइड करते हैं करंट अफेयर्स के लिए, सो वो ई मैगजीन्स स्पेसिफाइड हैं विद एमसीक्यूज। सो बच्चे के लिए थोड़ा ईजी हो जाता है प्रैक्टिस करना, चाहे वो ऑनलाइन है या फिर हमारे साथ ऑफलाइन जुड़ा हुआ है।
बेसिकली आपने बहुत ही बढ़िया जानकारी दी। बच्चे ना कि सिर्फ ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, उनके पास ऑफलाइन स्टडी मटेरियल है, बुक्स है उनके पास, तो बुक्स बहुत हेल्प करती हैं, वो उसे हाईलाइट कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं और उनको अपीलिंग आएगा।
जी जी हम्म।
तो आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इसमें। और साथ ही साथ आपने ये भी बताया कि आप फ्रेंचाइजिंग भी दे रहे हैं।
जी। हम्म।
तो फ्रेंचाइजिंग का आपने बताया स्टेट फ्रेंचाइजी बन सकता है, कोई डिस्ट्रिक्ट लेवल पर या फिर ब्लॉक लेवल पर भी फ्रेंचाइजी ले सकता है।
हम्म। हम्म हम्म।
चलिए फ्रेंचाइजी की हम बात करेंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है कि as a franchiser, as a company आप लोग क्या सपोर्ट करेंगे अगर कोई आपसे फ्रेंचाइजी लेता है तो?
hmm हम्म। आशीष जी, टेक्नोलॉजी का सपोर्ट हमारी तरफ से ही रहेगा। टीचर्स जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करते हैं किसी भी इंस्टीट्यूशन को रन करने के लिए, जैसे कि अगर कोई ऑफलाइन सेंटर स्टार्ट करना चाहे तो टीचर की कॉस्टिंग ही इतनी हो जाती है स्पेसिफिक, अगर सभी कोर्सेज के लिए हम एक एक टीचर भी हायर करते हैं तो इट्स नॉट पॉसिबल कि एक ऑफलाइन सेंटर कुछ ज़्यादा टाइम तक स्टेबिलिटी दे पाए। सो, यहाँ हमने वो सॉल्व कर दी है प्रॉब्लम कि फैकल्टी आपको अरेंज नहीं करने हैं, फैकल्टी वेल एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी जो हमारी स्पेसिफिक टीम है Tara Institute की, यहीं से क्लासेस लाइव होंगे, यहीं से लेक्चर्स बच्चों को प्रोवाइड किए जाएंगे। टेक्नोलॉजी जो है वो Tara Institute के थ्रू ही डिज़ाइन की गई है, तो वो सार, सारी फैसिलिटी बच्चों को यहीं से प्रोवाइड की जाएगी। कैमराज लाइव लेक्चर के लिए बेस्ट क्वालिटी कैमराज हम यूज़ करते हैं ताकि लाइव लेक्चर की क्वालिटी ऐसी हो जो अनइंटरप्टेड हो। स्टडी मटेरियल, स्टडी स्ट्रक्चर जो मैंने अभी डिस्कस किया है कि स्टडी मटेरियल डोर स्टेप तक भेजा जाएगा, हर एग्जाम के लिए स्पेसिफिक स्टडी मटेरियल होगा, NDA की अदर बुक्स होंगी, और साथ ही अगर किसी और एग्जाम के लिए जैसे कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट है, लॉ एंट्रेंस एग्जाम्स हैं, सभी एंट्रेंस एग्जाम्स का स्पेसिफिक स्टडी मटेरियल होगा बच्चे के पास। साथ ही एप्लीकेशन की फैसिलिटी Tara Institute के गूगल प्ले स्टोर से बच्चे डाउनलोड कर सकते हैं हर एग्ज़ाम का स्पेसिफिक एप्लीकेशन। सो वहाँ पे अकॉर्डिंग टू द एग्ज़ाम बच्चे को स्टडी मटेरियल मिलता है, प्रैक्टिस मटेरियल मिलता है, एवरीथिंग इज़ अवेलेबल.
सो मैम आपने जैसे बताया कि ऑनलाइन में आप पूरा पूरा सपोर्ट करते हैं, उनका इन्वेस्टमेंट भी बहुत कम आता है, आ, केवल उन्हें मार्केटिंग करनी है, मार्केटिंग करके बच्चों को लेकर आना है और आप पूरा स्टडी का काम आप कर रहे हैं।
जी। हम्म। बिल्कुल यहाँ से।
तो कोई एक्सपीरियंस आप शेयर करना चाहेंगे किस तरीके से आपके साथ फ्रेंचाइजर जुड़कर, जो फ्रेंचाइजीज हैं वो किस तरीके से जुड़कर काम करती हैं आपके साथ?
एक्सपीरियंस की बात करूँ तो रिसेंट का एक एक्सपीरियंस है। अभी तो हम ऑल ओवर इंडिया 16 स्टेट्स में काम कर रहे हैं, 63 प्लस सेंटर्स हैं हमारे, बट रिसेंट हमारे साथ एक सेंटर ऐड हुए हैं जिन्होंने इतना अच्छा काम किया है कि हमने ट्रेनिंग सेशन अभी स्टार्ट भी नहीं किया था, क्योंकि हमारा एक प्रॉपर मॉड्यूल है। फ्रेंचाइजी लेने के बाद हम फ्रेंचाइज़र को एक स्पेसिफिक ट्रेनिंग देते हैं, वो टेन टू ट्वेल्व डेज़ का ट्रेनिंग प्रोसेस होता है। उस ट्रेनिंग के बाद ही वो अपना आ, काम जो स्टार्ट कर सकते हैं जो कि प्रोफिशिएंट हो, इस वजह से हम ट्रेनिंग शेड्यूल करते हैं। सो, इन्होंने स्टार्ट किया, कुछ ट्रेनिंग सेशंस ही स्टार्ट हुए थे और उन्होंने एडमिशन्स लेना शुरू कर दिया था और एडमिशन्स में ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी दिखी है उनकी। सो फ्रेंचाइज़र में अगर थोड़ा सा एंथुजियाज्म है और जील है कि नहीं हमें कुछ अचीव करना है, education sector is the best in industry to multiply your earnings. सिर्फ हम आ, हम बच्चों को एजुकेट तो कर रहे हैं, फ्रेंचाइजी जो हमारी है उनके लिए बहुत बड़ा अर्निंग का मौका होता है, क्योंकि यहाँ पे एजुकेशन तो हम प्रोवाइड कर रहे हैं, Tara Institute यहाँ से एजुकेशन क्वालिटी पे पूरी मॉनिटरिंग कर रहा है। सिर्फ वो अगर फोकस्ड होकर मार्केटिंग पे काम कर देते हैं, स्टूडेंट्स, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को इंक्रीज़ कर लेते हैं सिर्फ अपने एरिया वाइज भी, तो उनकी इनकम जो अर्निंग्स है वो मल्टीप्लाई हो जाती हैं कंपैरेटिवली टू their investment.
तो बेसिकली एक अच्छी इनकम अपॉर्चुनिटी भी है अगर हम बात करें एजुकेशन।
बिल्कुल।
देखिए वैसे भी आप एक तरीके से सेवा भी कर रहे हैं और साथ साथ अच्छी खासी इनकम भी अर्न कर रहे हैं।
जी। बिल्कुल।
तो यहाँ पर कुछ बात आती है कि जब आपकी कोई फ्रेंचाइजी लेता है तो उनकी भी तो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी होती होंगी, तो आप क्या चाहते हैं जो आपकी फ्रेंचाइजी ले, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होंगी उनकी?
हम्म। जी। उनकी मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी यही है कि अपने एरिया का जो ज्योग्राफिकल नॉलेज है वो स्ट्रॉन्ग रखें। आसपास के जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि गवर्नमेंट सेक्टर में जाना चाहें या फिर किसी एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए जाना चाहें, वो सभी बच्चे ऐसा टारगेट कर लें कि वो सभी बच्चे सिर्फ Tara Institute में ही एडमिशन लें। सो उसके लिए बेसिकली उन्हें काम क्या करना है, हमारी फ्रेंचाइजी को काम करना होगा मार्केटिंग का। सो मार्केटिंग जितना मैक्सिमम वो करेंगे उतनी उनकी अर्निंग्स एक्स्ट्रा होंगी।
बहुत बढ़िया। मैं आपका लोगो देख रहा था, उस लोगो के ऊपर आपने लिखा हुआ है नौकरी नहीं सरकारी नौकरी।
सरकारी नौकरी, यस, हमारा मेन टारगेट ही यही है कि सभी बच्चे जो सरकारी नौकरी के लिए जाना चाहते हैं उन्हें सरकारी नौकरियां मिले।
तो तो बेसिकली आपका ये बहुत पुराना इंस्टीट्यूट है और बहुत सारे मीडिया कवरेज और बहुत सारे अवार्ड्स भी आपको मिले हुए हैं।
जी। हम्म।
मैं यहाँ पर कुछ यूएसपी जानना चाहूँगा, क्योंकि जो भी हमारे दर्शक आज ये प्रोग्राम देख रहे हैं, आज हमने आपको NDA के बारे में बहुत सारी जानकारी दी, लेकिन साथ साथ मैं ये भी जानना चाहूँगा Tara Institute की यूएसपी क्या है। बहुत सारे सेंटर्स हैं, बहुत लोग पढ़ा रहे हैं, ऑनलाइन भी ऑफलाइन भी, तो Tara Institute क्यों, क्या इंपॉर्टेंट है?
जी। हम्म। सो Tara Institute का जो यूएसपी है वो है एक्सपीरियंस। Tara Institute के पास वाइड एक्सपीरियंस है, 2007 से हम यहाँ वर्क कर रहे हैं। एक्सपीरियंस के साथ साथ timely completion of the syllabus, किसी भी एग्ज़ाम के लिए, किसी भी कोर्स के लिए स्पेसिफिक टाइम है और उस टाइम पीरियड में हम सिलेबस कंप्लीट करते हैं। फिर आता है स्टडी मटेरियल जो कि प्रीसाइज है और साथ ही अपडेटेड स्टडी मटेरियल बच्चों को मिलेगा। कोई भी कोर्स हो, अपडेटेड स्टडी मटेरियल बच्चों को ऑफलाइन भी मिल रहा है और ऑनलाइन जो एप्लीकेशन मैंने अभी बताया आपको, उन सभी ऐप पे भी mock test series, updated mock test series बच्चों को मिलेंगे। सो, यही सारी फैसिलिटी हैं जिससे बच्चे एग्ज़ाम क्रैक कर पाते हैं इजीली।
तो बेसिकली ये आपने यूएसपी बताई, आपने सारी जानकारी दी NDA के बारे में, साथ साथ आपने बताया था फ्रेंचाइजी के बारे में भी कि आप ब्लॉक लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल और स्टेट लेवल फ्रेंचाइजीज भी आप देते हैं।
जी। जी। हम्म।
तो आपने बताया कि उनकी इनकम भी मल्टीप्लाई हो जाती है, लेकिन आप जो भी वो फीस चार्ज करते हैं उसमें क्या रेवेन्यू शेयरिंग क्या होती है, कितना परसेंटेज उनको जाता है और कितना परसेंटेज आपको जाता है?
हाँ जी। हम्म हम्म। रेवेन्यू शेयरिंग जो कि हमारा ब्लॉक लेवल पे जो पार्टनर हैं, चाहे वो सिल्वर फ्रेंचाइजी मॉड्यूल के साथ तहत हमसे जुड़े हुए हैं, उनका रेवेन्यू शेयरिंग थर्टी परसेंट से स्टार्ट हो जाता है पर एडमिशन।
तो मैम आपने बहुत बढ़िया जानकारी दी NDA के बच्चों के लिए, साथ साथ आपने फ्रेंचाइजी के बारे में बताया।
जी। जी।
तो जो फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं वो ये भी जानना चाहेंगे कि उनका इनकम परसेंटेज क्या रहेगा, क्या प्रॉफिट मार्जिन रहेगा, तो आप प्लीज़ शेयर करें इसके बारे में कुछ।
आ, जी ज़रूर। देखिए, इनकम जो प्रोसेस होता है, सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि किसी भी एजुकेशन सेक्टर में कोई भी अगर इंस्टीट्यूट ओपन भी करे तो पूरे साल के अगर हम इनकम की बात करें तो मैक्सिमम जो अर्निंग हो पाती है उनकी ten to twenty percent is the maximum earning. लेकिन यहाँ पे हम अपने फ्रेंचाइजी पार्टनर्स को ये मौका दे रहे हैं कि वो चाहे वो ब्लॉक लेवल पे काम करे, एक सिल्वर लेवल का पार्टनर भी थर्टी परसेंट तक अर्न कर सकता है, थर्टी परसेंट स्पेसिफिक एडमिशन के अकॉर्डिंग। फिर ये ग्रो होता है चार्ट जैसे जैसे आप अपवर्ड जाते हैं। जैसे अगर आप गोल्ड पार्टनर्स के तौर पर जुड़ते हैं तो आपका जो अर्निंग है वो फोर्टी परसेंट तक है, और अगर आप प्लैटिनम पार्टनर के तौर तौर पे हमारे साथ जुड़ते हैं तो आपका जो अर्निंग है वो फोर्टी फाइव परसेंट तक है। So this is the huge percentage of earning जो सिर्फ और सिर्फ Tara Institute के थ्रू ही आप लोगों को मिल पा रहा है।
तो बेसिकली इनकम भी आप बहुत अच्छी दे रहे हैं और साथ साथ में आप लोग updated version of study material provide कर रहे हैं और मार्केटिंग भी आप लोग करते हैं।
मटेरियल, यस जी।
तो फ्रेंचाइजीज आप लोग पैन इंडिया बना रहे हैं या फिर केवल कुछ चुनिंदा शहरों में या स्टेट्स में बना रहे हैं, किस तरीके से?
फ्रेंचाइजी ऑल ओवर इंडिया है हमारी।
ओके।
जैसा अभी हमने ही ब्लॉक लेवल का मतलब ही है कि एक छोटे से कस्बे से लेकर स्टेट लेवल तक हम काम कर रहे हैं। सो कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है, ओवरऑल इंडिया में आप कहीं से भी किसी भी सेक्टर से जुड़ सकते हैं।
सो मैम आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आज आपने बहुत ही बेहतरीन जानकारी दी बच्चों के लिए, थैंक यू.
Thank you.
सो आज हमने जाना NDA के बारे में कि नेशनल डिफेंस एकेडमी में आप एडमिशन किस तरीके से ले सकते हैं, क्या ज्वाइनिंग प्रोसेस है, साल में कितनी बार एग्ज़ाम होता है, अगर आपको कोचिंग लेनी है तो कोचिंग की फ़ीस क्या होगी और साथ ही साथ कोचिंग आपको लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, क्या आपका डिसिप्लिन होना चाहिए और किस तरीके से आपको तैयारी करनी चाहिए जीत की विद NDA. दोस्तों NDA सरकारी नौकरी, और जैसे कि सरकारी नौकरी की अगर हम बात करें तो Tara Institute जिनका स्लोगन ही है नौकरी नहीं सरकारी नौकरी। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर केवल आपको सरकारी नौकरी की तैयारी नहीं की जाती है, सरकारी और गैर सरकारी बहुत सारे अलग अलग कोर्सेज की पूरी तैयारी करवाता है Tara Institute, जहाँ पर कि आप आसानी से ऑनलाइन माध्यम से या फिर ऑफलाइन माध्यम से इनके साथ जुड़कर अपने भविष्य को बना सकते हैं। और पिछले चौदह सालों से ऐसे हज़ारों लाखों बच्चे इनके साथ जुड़कर अपने लाइफ को सिक्योर कर चुके हैं, अपने फ्यूचर को सिक्योर कर चुके हैं। तो आप भी अगर कोई भी कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, छत्तीस से ज़्यादा कोर्सेस हैं इनके पास, कोई भी कोर्स अगर आप करना चाहते हैं तो आप इनकी वेबसाइट Tara Institute डॉट कॉम पर जा सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर से आप इनका ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, आपको नंबर भी मिल जाएगा, आप डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। साथ ही साथ आज हमने ये भी जाना क्या आप केवल यहाँ पर पढ़ सकते हैं या फिर आपके पास एक अपॉर्चुनिटी आती है इनकम की भी। तो आपको आज बताया गया कि Tara Institute के आप फ्रेंचाइजी भी ले सकते हैं और फ्रेंचाइजी लेकर पूरी इंडिया में ब्लॉक लेवल से लेकर स्टेट लेवल पर जैसे भी आप चाहें, अगर आप चाहें तो सिल्वर पार्टनर बन सकते हैं और आप चाहें तो गोल्ड या फिर प्लेटिनम पार्टनर बनकर एक अच्छी खासी इनकम भी, भी कमा सकते हैं। और यहाँ पर इनकम कमाने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ मार्केटिंग पे फोकस करना है, बाकी quality study material, study, teaching, हर चीज़ पर Tara Institute खुद ही काम करता है, आपको कोई भी काम नहीं करना होता है। तो क्वालिटी Tara Institute के जिम्मे और मार्केटिंग आपके जिम्मे, इस तरीके से एक टीम बनकर आप काम करके अच्छी इनकम कमा सकते हैं और इनकम अपॉर्चुनिटी भी आपको बताई गई। तो आज हमने पूरी जानकारी दी आपको इस बारे में कि किस तरीके से आप Tara Institute जुड़कर अपना फ्यूचर सिक्योर कर सकते हैं, एज ए स्टूडेंट भी और एज एन एंटरप्रेन्योर भी। तो दोस्तों, व्यापार की बात फ्रेंचाइजी बताओ के साथ में जो हमारा मेन फोकस रहता है, हम फोकस करते हैं किस तरीके से हम आपके लिए अलग अलग बिजनेस अपॉर्चुनिटी लेकर आएँ जो कि आपके भविष्य को भी सुधारे और साथ ही साथ आपको एक अच्छी इनकम अपॉर्चुनिटी भी दे। तो आज इसी सीरीज में हमने बात की Vandana Sharma मैम से, जो कि प्रोजेक्ट मैनेजर थी Tara Institute की। ऐसे ही आपको व्यापार की बात फ्रेंचाइजी बताओ के साथ में अलग अलग औद्योगिक घरानों के ऑनर्स और लोगों से मिलने का मौका मिलेगा, आपको उनके विजन को जानने का मौका मिलेगा, आपको ये जानने को मिलेगा किस तरीके से एक छोटे से लेवल से संघर्ष करके आज एक बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट बन गया है कोई। तो दोस्तों, जब आप ऐसे लोगों की स्टोरी सुनेंगे इसी प्रोग्राम में तो आपका मार्गदर्शन होगा। और हमारा जो मेन मोटिव है, हमारा मोटिव यही है कि हम आपके लिए रियल स्टोरीज लेकर आएं, हम आपके लिए रियल पर्सन लेकर आएं। तो आप हमें डायरेक्टली क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं। दोस्तों, मैं हूं Ashish Agarwal, founder of franchise Batao। आज आपके साथ हूं एंकर व्यापार की बात फ्रेंचाइजी बताओ के साथ में। इस पूरे प्रोग्राम को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।